अस्सलामुअलैकुम, welcome to my channel Asif Brain and today we will discuss chapter number 7 business mathematics का। और uh, हम डिस्कस कर रहे हैं self-assessment question number 6 का e part। और uh, इस e part में हमने डेरिवेटिव फाइंड आउट करना है इस क्वेश्चन का यूजिंग पावर रूल। ठीक है, तो यहाँ पे हम पावर रूल का इस्तेमाल करेंगे जो मोस्टली क्वेश्चंस में इस्तेमाल होता है। तो पावर रूल जो है ना वो आपको पता ही है। देखिए यहाँ पावर रूल मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। फ़र्ज़ कर लिया यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, इसका जब आप डेरिवेटिव लेंगे तो ये जो पावर है ये पहले लिख लेनी है, ठीक है, और पावर में से हमने एक माइनस कर देना है। तो टू एक्स की पावर दो में से एक माइनस करेंगे एक, अगर पावर एक हो तो हम लिखें या ना लिखें, ठीक है, ये तो है पावर रूल। तो चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ। लेकिन अगर इससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि नए आने वाले वीडियोस की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। देखें यहाँ पे थोड़ी सी आपने चेंजिंग करनी है इस क्वेश्चन में, e part में y equal to five plus two x minus seven x square into six x cube minus x square plus three x plus five इसका होल का स्क्वायर। यहाँ पे देखें ये जो एक्स स्क्वायर है यहाँ पे x का भी स्क्वायर है और इस सारी वैल्यू का भी स्क्वायर है, ठीक है, ये ब्रैकेट में इसका भी स्क्वायर और x, x का भी स्क्वायर है। तो आपने क्या करना है, ये x का और ये सारी वैल्यू का स्क्वायर आपने इकट्ठा ले लेना है। देखिएगा मैं यहाँ पे कैसे करता हूँ। माइनस ये जो सेवन है ये वैसे रहेगा, ठीक है, आपने क्या करना है, ये जो x है इसका और six x cube minus x square plus three x plus five इस सारे का स्क्वायर, ये वाला स्क्वायर, ठीक है, ये वाला स्क्वायर और ये वाला स्क्वायर कंबाइन मैंने कर दिया इन दोनों का, क्योंकि मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ठीक है। सेवन का स्क्वायर नहीं दिया हो तो सेवन को मैंने बाहर ही लिखा है, दैट्स क्लियर है। चलिए अब इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो x है इसको सभी से मल्टीप्लाई कर देंगे, five plus two x minus seven, six x की पावर थ्री है, एक ये कितनी हो जाएगी फोर, और उसके बाद माइनस एक्स की पावर दो ये है और एक ये तीन हो जाएगी, प्लस थ्री एक्स की पावर एक ये वाली एक ये वाली दो हो जाएगी, प्लस फाइव एक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये बन जाएगा फाइव एक्स, और ये ऊपर क्या दिया हुआ होल स्क्वायर। अब हम इसका डेरिवेटिव आसानी से ले सकते हैं। अब आपके जहन में आ रहा होगा कि सर आपने इस x को मल्टीप्लाई ही क्यों किया है। देखिएगा अगर मैं यहाँ पे एक्स स्क्वायर को आगे मल्टीप्लाई नहीं करता तो यहाँ पे हमें एक ये वाला फंक्शन मिलना था और एक ये सारा फंक्शन।
दो फंक्शन आपस में मल्टीप्लाई हो रहे थे तो उनका प्रोडक्ट रूल हमने इस्तेमाल करना था। तो प्रोडक्ट रूल इस्तेमाल करने के लिए आगे इसको मतलब अगर सॉल्व करते तो ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड हो जाता। वो कैसे कि अगर हम यहाँ पे प्रोडक्ट रूल इस्तेमाल करते तो इस सारी वैल्यू का आपने स्क्वायर ओपन करना था, जो कि आपके आपके लिए थोड़ा सा क्रिटिकल था, ठीक है। तो इसलिए मैंने इसको मल्टीप्लाई किया। आप वैसे भी ले सकते हैं लेकिन वो थोड़ा सा क्रिटिकल हो जाएगा, थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन हो जाएगा, लॉन्ग, तो इसलिए मैंने एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया है। देखिए अब, अब आपने इसका डेरिवेटिव लेना है, तो यहाँ पे आप लिखेंगे differentiate, differentiate with respect to x. X के लिहाज से इसको, इसका डेरिवेटिव लेंगे, वाई का डेरिवेटिव लेंगे तो वो बन जाएगा d y over d x equal to five का डेरिवेटिव लेंगे, कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव जीरो होता है, यहाँ पे टू कांस्टेंट है, ये वैसे आ जाएगा, एक्स का डेरिवेटिव लेंगे तो वो वन आ जाएगा, ये माइनस सेवन। अब इस सारी वैल्यू का डेरिवेटिव लेना है, ठीक है। यहाँ पे पहले हम लगाएंगे पावर रूल, क्योंकि यहाँ पे पावर दी हुई है, सारी वैल्यू की पावर कंबाइन दी हुई है। हम पहले क्या लगाएंगे, पावर रूल। पावर रूल कैसे लगाते हैं, पावर पहले आ जाएगी और फिर ये सारी वैल्यू लिखेंगे, सिक्स एक्स की power four minus x cube plus three x square plus five x, सारे <clears throat> ये दो पावर मैंने यहाँ पे लिए हैं और दो में से पावर में से एक माइनस भी कर दिया है। उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, ये जो पावर तो हमने पावर रूल तो लगा दिया, लेकिन उसके बाद ये जो ब्रैकेट के अंदर वैल्यू दी हुई है ना, जितनी भी वैल्यू है इस सारे का डेरिवेटिव भी लेना है। डी ओवर डी एक्स किसका, सिक्स एक्स की पावर फोर माइनस एक्स की power three plus three x square plus five x, ठीक है। ले जी, इसका हमने लेना है डेरिवेटिव। अब यहाँ पे देखिएगा ये ज़ीरो ख़त्म होगी, दो एक दो माइनस सेवन और ये टू, ठीक है, इंटू सिक्स एक्स की power four minus x cube plus three x square plus five x, ठीक है। लें जी, दो में से एक माइनस करेंगे एक, वो यहाँ पे हम एक लिखें या ना लिखें, ना लिखा हो तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे वन है, क्लियर है। चलें जी, अब उसके बाद इसका डेरिवेटिव लेना है, तो डेरिवेटिव पहले लेंगे तो कैसे लेंगे, ये सिक्स वैसे का वैसे, पावर रूल यहाँ पे लगाएंगे, फोर पहले आ जाएगा, ठीक है, और पावर में से एक माइनस कर देंगे, फोर में से एक माइनस किया बाकी थ्री रह जाएगा, ठीक है। इसका डेरिवेटिव हो गया, ये छः वैसे का वैसे और चार पहले आ जाएगा, चार में से एक माइनस करेंगे यहाँ पे तीन बच जाएगा, माइनस पावर पहले आ जाएगी और पावर में से एक माइनस करेंगे तो दो बच जाएगा, प्लस थ्री पावर पहले आ जाएगी। ये पॉइंट लगाया, पॉइंट का यहाँ पे मतलब ये नहीं है कि सिक्स पॉइंट फोर, ये यहाँ पे मतलब है मल्टीप्लिकेशन, ठीक है, यहाँ पे छः और चार ज़रब हो रहे हैं आपस में। चलें ये x की पावर दो में से एक माइनस करेंगे, बाकी एक और एक हम लिखते ही नहीं हैं, ठीक है। प्लस फाइव है, x का डेरिवेटिव लेंगे तो वो हमारे पास आ जाएगा वन, ठीक है। आई होप कि आप लोगों को इसकी समझ आ गई होगी और ऑलमोस्ट हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। अब ये जो टू है ये आप पहले लिखना चाहें तो पहले भी लिख सकते हैं और एंड पे लिखना चाहें तो एंड पे भी लिख सकते हैं, ठीक है। माइनस सेवन लें जी। अब ये जो टू है इन सब के साथ मल्टीप्लाई कर दें, दो ज़रब छः बारह, एक्स की पावर चार माइनस दो ज़रब एक्स की पावर थ्री, दो ज़रब तीन छः, एक्स की पावर दो, दो ज़रब पाँच दस एक्स, ठीक है। और साथ में ये हमारे पास आ जाएगा छः ज़रब चार चौबीस, एक्स की पावर तीन माइनस थ्री एक्स की पावर दो जमा तीन ज़रब दो छः एक्स पाँच एक पाँच। उसके बाद ये जो दो प्लस का है ना, प्लस टू, ये आप यहाँ पे एंड पे भी लिख सकते हैं, शुरू में भी लिख सकते हैं और एंड पे भी लिख सकते हैं, ये आप लोगों की मर्ज़ी है, ठीक है। लें जी, अब माइनस सेवन ये वैसे का वैसे, अब आप लोगों ने इनको मल्टीप्लाई करना है। क्या करना है? मल्टीप्लाई करना है। तो मल्टीप्लाई थोड़ा सा ये लॉन्ग है तो, लेकिन मुश्किल नहीं है, आसान है। मैं आपको बताता हूँ कैसे। सबसे पहले जो बारह एक्स की पावर चार है ना, इसको आपने इन चारों रकमों से, चारों वैल्यूज से आपने मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो बारह को चौबीस से मल्टीप्लाई करें, ठीक है। बारह को चौबीस से चार ज़रब दो आठ, दो ज़रब दो चार, चार एक चार, दो एक दो, तो यहाँ पे दो सौ अट्ठासी आ जाएगा, two eighty eight, two eighty eight. X की पावर चार ये है और तीन ये है, कितनी हो जाएगी? सात। मैंने इस पहली वैल्यू को पहली वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई कर दिया। अब इस पहली वैल्यू को दूसरी वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई करें, बारह ज़रब तीन छत्तीस, एक्स की पावर चार ये वाली है और एक्स की पावर दो ये वाली, कितनी हो जाएगी? छः। अब इस वैल्यू को अगली रकम से बारह ज़रब छः, ठीक है, छः ज़रब दो बारह, छः एक छः और दो, छः एक छः और एक सात, ठीक है, बारह ज़रब छः सेवेंटी टू, बहत्तर आ जाएगा। एक्स की पावर चार ये वाली है और एक ये वाली पाँच। अब इस वैल्यू को लास्ट वाले फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, बारह ज़रब पाँच साठ और एक्स की पावर ये कितनी है? चार, ठीक है। ये एक नंबर हमने चारों से मल्टीप्लाई कर दिया, ओके। अब दूसरा नंबर लेंगे, इन चारों से हम मल्टीप्लाई करेंगे दो से, यहाँ पे माइनस आया तो इनकी अलामतें भी साथ साथ चेंज करनी है। दो ज़रब चौबीस तो ये आ जाएगा फोर्टी एट, तीन ये पावर है, तीन ये वा, ये वाली है, छः हो जाएगी। दो ज़रब तीन छः, ये माइनस माइनस प्लस हो गया। एक्स की पावर तीन ये दो ये कितनी होगी पाँच, दो ज़रब छः बारह, प्लस माइनस माइनस, एक एक्स ये वाला है, तीन ये वाले, कितने हो गए चार, ठीक है। दो ज़रब पाँच दस, ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा और साथ में ये एक्स की पावर थ्री है तो थ्री आ जाएगी, ठीक है। चलें जी, अब नेक्स्ट वैल्यू है, छः को चौबीस से ज़रब करें, छः ज़रब चार चौबीस हासिल दो, छः ज़रब दो बारह, बारह और दो चौदह, एक सौ चवालीस। ये पावर दो ये है, तीन ये वाली है, कितनी हो जाएगी पाँच। नेक्स्ट सिक्स को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा एटीन, ये माइनस है और ये प्लस है, प्लस माइनस माइनस, ठीक है। एक्स की पावर दो ये वाली है, दो ये वाली, कितनी आ जाएगी चार, ठीक है। इसी तरीके से <clears throat> सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो हमारे पास आ जाएगा थर्टी सिक्स, ठीक है। दो ये पावर है, एक ये वाली है, कितनी आ जाएगी तीन। सिक्स को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तीस, और दो पावर ये वाली है, यहाँ पे नहीं आया तो ये दो पावर ही आएगी, ठीक है। ले जी, अब ये रह गई एंड वाली वैल्यू, दस को चौबीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो सौ चालीस आ जाएगा, तीन ये पावर है, एक ये वाली, चार पावर होगी। दस को तीन से ज़रब करेंगे तीस आ जाएगा, एक ये पावर है, दो ये वाली है, तीन पावर होगी। दस को छः से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी आ जाएगा, एक ये पावर है, एक ये वाली है, दो हो जाएगी। दस को पाँच से ज़रब करेंगे पचास, एक ही ये पावर आ जाएगी, एक्स आ जाएगा। लें जी, ये हमारे पास मल्टीप्लिकेशन हो गई है, ठीक है। आई होप कि आप लोगों को मल्टीप्लिकेशन की समझ आ गई होगी। थोड़ी सी लॉन्ग है लेकिन मुश्किल नहीं है, आसान है, ठीक है। चलिए अब हम इनको करते हैं कंबाइन। यहाँ पे याद रखना ये प्लस टू है, ये अपने एंड पे लिख लेना है। चलें जी, अब इनको हम करेंगे कंबाइन। कंबाइन कैसे करना है वो देखिएगा। पहले आप लिखेंगे ये माइनस सेवन, ठीक है, two eighty eight, two eighty eight x की पावर यहाँ पे दी हुई है सेवन। उसके बाद एक्स की पावर सिक्स, एक ये वाली पावर सिक्स है, एक ये वाली पावर सिक्स है, ठीक है। इन दोनों को आप कंबाइन कर लें, ठीक है। छत्तीस और अड़तालीस, आठ और छः चौदह, असल एक, चार, तीन, सात और एक, आठ, ठीक है। पावर कितनी है? छः, वो यहाँ पे छः पावर आ जाएगी। इनको आपने कंबाइन कर लेना है। उसके बाद बात करते हैं x की पावर फाइव की, तो यहाँ पे सेवेंटी टू है, ठीक है, फाइव पावर, और यहाँ पे वन फोर्टी फोर है। इनको ऐड करें, चार और दो छः, ठीक है, बल्कि तीन है पावरें, सेवेंटी टू और ये सिक्स, सेवेंटी एट हो जाएगा, और सेवेंटी एट में ये वन फोर्टी फोर ऐड कर लेंगे तो वो हमारे पास आ जाएगा आठ और चार बारह, सात और चार ग्यारह और एक बारह, एक और एक दो, तो ये हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू, ठीक है, टू ट्वेंटी टू, ठीक है, और साथ में ये आ जाएगी x की पावर फाइव। ये कैसे आया? एक ये वैल्यू x की पावर फाइव है, एक ये वाली है, एक ये वाली है, इन तीनों को ऐड कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं x की पावर फोर की, सिक्सटी है, ठीक है, सिक्सटी, तो सिक्सटी एक्स की पावर फोर, एक ये वाली वैल्यू है, एक ये वाली वैल्यू, सिक्सटी में से ट्वेल्व निकाल देंगे, बाकी कितना रह जाएगा? बाकी हमारे पास रह जाएगा forty eight, forty eight, forty eight में से एटीन निकाल देंगे तो हमारे पास रह जाएगा थर्टी, ठीक है, थर्टी एक्स की पावर फोर, थर्टी इसमें ऐड करेंगे तो वो आ जाएगा two seventy plus two seventy x की पावर फोर। ये दोबारा सुन लें, x की पावर फोर, एक ये वैल्यू है, एक ये वैल्यू है, एक ये वैल्यू है और एक ये वैल्यू है, इन चारों को आपने कंबाइन करना है। कंबाइन कैसे करना है? ये सिक्सटी है, इसमें से ये ट्वेल्व निकालेंगे, फिर इसमें से मजीद एटीन निकालेंगे, फिर जो आंसर आएगा उसमें से ये टू फोर्टी हम ऐड कर लेंगे। दैट्स क्लियर है। उसके बाद हम बात करते हैं x की पावर थ्री की। x की पावर थ्री यहाँ पे ट्वेल्व है, सॉरी टेन है, माइनस टेन, माइनस टेन में से थर्टी सिक्स में से माइनस टेन निकाल देंगे, बाकी ट्वेंटी सिक्स, और ट्वेंटी सिक्स प्लस का है तो माइनस थर्टी में से प्लस ट्वेंटी सिक्स निकाल देंगे, ठीक है, थर्टी में से ट्वेंटी सिक्स निकाल देंगे, बाकी कितना रह जाएगा? Minus four, minus four x की पावर रह जाएगी हमारे पास थ्री। अगेन सुन लें कि यहाँ पे माइनस टेन है, ये माइनस टेन और ये थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में से माइनस टेन निकाल देंगे, बाकी ट्वेंटी सिक्स रह जाएगा, और यहाँ पे माइनस थर्टी है, माइनस थर्टी में से ट्वेंटी सिक्स निकाल देंगे, बाकी माइनस का फोर बच जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं x की पावर टू की, तो यहाँ पे x की पावर टू देखेंगे कौन सी वैल्यू है, एक ये वाली है, ठीक है, थर्टी और ये सिक्सटी, इन दोनों को ऐड करें, सिक्सटी और थर्टी नाइन्टी प्लस नाइन्टी एक्स की पावर दो, ठीक है। उसके बाद अकेला x रह गया, तो ये x की वैल्यू हमारे पास है fifty x plus फिफ्टी एक्स। यहाँ पे इसके अलावा और भी चेक कर लेनी है कि अगर कोई है तो हम वो ऐड कर लेंगे। अब उसके बाद बात आती है बगैर एक्स वाली वैल्यू, वो कोई और है या नहीं है वो आपने चेक कर लेनी है, ठीक है। इसमें से कोई ऐसी वैल्यू जो बगैर एक्स वाली नहीं है तो बस ठीक है, और एंड पे ये हमारे पास रह जाएगा प्लस टू, तो ये हमारे पास आंसर आ गया है। आई होप कि आप लोगों को क्वेश्चन की समझ आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह ने।